हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, जबरदस्त होंगे और मस्त होंगे। मैं Harish Sahu Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका बहुत ही बहुत ही बहुत ही जबरदस्त तरीके से स्वागत करता हूं। क्यों? क्योंकि हमारा आज समापन करने वाले हैं हम, एक दो लेक्चर बचा हुआ है जो यूनिट टू को खत्म करने वाला है। भाई कौन सा यूनिट टू है भाई? आपको यूनिट टू का जो अधातु का रसायन था उसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। अधा अधातु के रसायन क्या भाई, धातु के और धातु कर्म पढ़ चुके हैं। आज हम डिस्कस कर रहे थे क्या, इकाई दो का चैप्टर नंबर ग्यारह, एक अंक वाले जो प्रश्न है उस पर चर्चा करने वाले। और मैंने बताया था आपको क्या कि हम जो है जितना भी क्वेश्चन था धातु एवं अधातु के, तो धातु के जितना पोर्शन आने वाली थी, जितना क्वेश्चन आने वाली थी, उसको पूरा डिस्कशन कर रखा था, उससे बहुत ज़्यादा आता है। अब जो बच गया है वो इससे आएगा, जो कि बहुत ही छोटा लेक्चर और बहुत ही छोटा वीडियो में आप देखोगे और आपको मजा भी आ जाएगा कि इतने में आपको क्या मिल रहा है, छः अंक जो क्वेश्चन है वो मिल रहा है और एक अंक जो प्रश्न है वो भी आपको मिल जाएगा। बहुत ही छोटा और बहुत ही ज़बरदस्त लेक्चर होने वाला है भाई। कौन सा चैप्टर आपको पता ही है, अधातु का रसायन। और एक चीज खुशी इस बात की है कि हम देखते देखते अब आपके कितने नंबर की तैयारी कर दी है, टोटल सोलह नंबर की तैयारी अब होने वाली है। क्यों? आठ नंबर पहले यूनिट से हो गया, अब दूसरे यूनिट से भी आठ नंबर के, फिर उसके बाद कुछ दिनों में हम तीसरा पोर्शन भी कंप्लीट करेंगे, तीसरा इकाई भी कंप्लीट करेंगे। मतलब देखते देखते आपको, आपको रसायन शास्त्र jeev vigyan का जितना पोर्शन है आपको तुरंत मिल जाएगा, तुरंत आप पीवाईक्यू कर देंगे भाई। बहुत ही जबरदस्त तरीके से चल रहा है जो सीरीज है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं और शुभारंभ करते हैं नया आपका चैप्टर का, नया क्वेश्चन एमसीक्यू जितना है उस सब का डिस्कशन करते हैं भाई। तो देखो चलो, सही विकल्प आया था क्या, दुर्बल सॉरी दुर्लभ गैस है। कब पूछा गया था? दो हज़ार बाईस में पूछा गया था सेट बी में कि दुर्लभ गैस कौन सा है इनमें से, एच टू है, ओ टू है, नियान है और नाइट्रोजन है। भाई एच टू ओ टू देखकर पता चलता है कि ये जनरली सुनते हैं सर, दुर्लभ तो है ही नहीं। क्यों? क्योंकि आप बोलचाल की भाषा में इसका यूज करते हो। अब बात आती है नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन गैस सुना हो आप सब जानते हो इसके बारे में। अब क्या नहीं सुने हो भाई? सुने तो इसके बारे में नहीं हो क्या? नियान के बारे में बहुत कम सुने हो। क्यों? क्योंकि ये अक्रिय गैस है सर। भाई इसमें बताने वाली बात ही नहीं है, आप जानते हो इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, दस, और ये क्या किसमें आएगा, दुर्लभ गैस में। बात खत्म हुई, यहाँ तक बात समझ में आई। कब पूछा गया था? एक नंबर क्वेश्चन पूछा गया था पिछले साल। इसी को फिर पूछ सकता है क्या, इनमें से अक्रिय गैस है, क्या डालोगे, नियान डालोगे। हाँ, लेकिन ऑप्शन ऐसा पूछ दिया, अब ये बोल दिया इनमें से ये डी जो ऑप्शन है उसको कट करके इनमें से अक्रिय गैस है, और उसके बाद इसमें भी इसमें लिख दिया क्या, आर्गन भी लिख दिया, चलो डी ऑप्शन में, और ये सी में ये है, मतलब क्या कहीं ना कहीं कुछ दिक्कत होने वाली है। तो ये बिल्कुल घुमाकर पूछ देगा, कैसे अक्रिय गैस से पूछेगा तो ये ऑप्शन नहीं देगा, नियान की जगह में बोल दिया, चलो चलो ये बोल दिया हाइड्रोजन, हाइड्रोजन तो है ही, कितना दो दो ऑप्शन देते रहोगे ना, तो मैं इसको दे दूं, चलो बोरान दे देता हूँ, चलो ऐसा, तो आंसर क्या हो जाएगा उस टाइम में, डी हो जाएगा। बात खत्म हुई, बात समझ में आई, बस यही सिंपल क्वेश्चन आता है, 2022 में पूछा गया था। और देखते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव अधातु है, लिक्विड Nonmetal. अब लिक्विड अवस्था में जो Nonmetal रहता है वो कौन है भाई? देखो ऑप्शन, देखो ऑप्शन देखते ही आपको पता चल रहा है क्या, पारा, पारा तो धातु आता है, धातु होता है, धातु होता है, लेकिन लिक्विड अवस्था में होता है पारा। तो क्या आंसर है ये? सर ये तो अधातु पूछ रहा है, अगर ये अधातु पूछ रहा है तो मैं धातु का आंसर क्यों दूंगा, तो ये आंसर नहीं होगा। अब देखो ब्रोमीन दिख रहा है, ब्रोमीन क्या हो सकता है, चलो चांसेस है इसको होने का, ठीक है सर। अब सीजियम देखो, सीजियम के बारे में आज तक नहीं पढ़ा हूं सर कि ये क्या है धातु करके, क्यों क्यों भाई, क्योंकि ये किधर है, एस ब्लॉक के तत्व में आता है, ठीक है सर, लेकिन कभी मैं अधातु सॉरी धातु में आता है ये, और कभी मैं इसको द्रव अवस्था में नहीं सुना हूं सर। और इसको मैं बोलता हूं क्या, सीजियम इस रो में किधर रहता है, फर्स्ट वाले ग्रुप में रहता है, लेकिन कभी इसके बारे में डिस्कशन नहीं किया हूं। अब बची बात जो है एयू की, एयू मतलब क्या, गोल्ड। और गोल्ड को आप क्या बोल सकते हो, अधातु बोलोगे भाई, गोल्ड सोना धातु है, तो इसके ऑप्शन भी एक कट हो गया। अब ये दोनों मेरे को डाउट जा रहा है सर, है ना, ये तो धातु ये भी निकला है, दोनों में डाउट जा रहा है, लेकिन ये इसको कभी सुना नहीं हूँ सर, ये सोडियम वाला ग्रुप में रहता है बेचारा, तो इसका भी चांसेस कम हो रहा है, मतलब बच क्या रहा है भाई, ब्रोमियम। मतलब आंसर क्या होने वाली है भाई, ब्रोमियम। ब्रोमियम ही क्या है भाई, द्रव अधातु है। बात खत्म हुई, बात समझ में आई, 2022 में पूछा गया था सेट सी में। बात समझ में आई यहाँ तक बच्चों, सरल, एकदम सरल, इजी है, घबराने वाली बात ही नहीं है, बस रिपीटेड क्वेश्चन है, देखो इसी से रिलेटेड फिर क्वेश्चन आएगा। अब ये पूछा है द्रव धातु है, ठीक है सर। अब ये पूछ सकता है इनमें से द्रव धातु है, द्रव अवस्था में कौन धातु रहता है, क्या आएगा भाई आंसर, पारा, दैट्स इट. आगे बढ़ो भाई, चलो लेट नहीं करते। निम्नलिखित में से उपधातु है। अब ना, अब देखो मेटल Nonmetal पढ़ लिए, धातु अधातु पढ़ लिए, अब बात आती है उपधातु की, क्या होगी सर, ऑप्शन देखो, ऑक्सीजन, हीलियम, सल्फर, आर्सेनिक। चलो अब उपधातु क्या होगी, दिमाग लगाओ, कब पूछा गया था, 2020 में पूछा गया था, 2022 में भी पूछा गया है। अब इसका आंसर क्या होगा भाई बताओ, आर्सेनिक। क्यों सर, देखना आप इसको पीरियोडिक टेबल में इसका स्थान किधर है, वो जो बीच में पर्पल कलर का जो लेयर बना रहता है वही तो है आर्सेनिक। बाकी ऑक्सीजन क्या है, अगर ऐसा आपको नहीं पता चल रहा ना कि यही आंसर करके ये दिमाग लगाओ। ऑक्सीजन के बारे में आप हमेशा डिस्कस किया, ऑक्सीजन किस में आता है भाई, किस में आता है, गैस है ऑक्सीजन गैस, किस में लेते हो आप इसको, अधातु में लेते हो। हीलियम को अक्रिय गैस है, ये भी अधातु में आ गया। सल्फर, सल्फर गैस, ये भी किस में आता है, अधातु में। अब ये तीनों अधातु में आ गया सर, जो बच गए वही आंसर है, बात खत्म। अब नेक्स्ट चलते हैं भाई, लेट नहीं करते हैं। अब देखो ऑक्साइड का जलीय विलयन अम्लीय होता है, ये क्वेश्चन मजेदार है, 2020 में पूछा गया था सेट ई में। इसको मैं थोड़ा देर में आऊंगा, मैं इसमें आ जाता हूं पहले, ठीक है। ले चलो भाई इसी में चले जाते हैं। तो क्यों आपके मन में लगे कि सर इसमें क्या कठिन है, क्या चीज़ है जो आप नहीं बता रहे हो, क्यों आप ऐसे सोचे फालतू का, इससे डिस्कस कर लेते हैं। ऑक्साइड का जलीय विलयन, जब भी जलीय विलयन वाली क्वेश्चन आए, मैं जहां तक मुझे याद है चैप्टर नंबर आपका अम्ल क्षार और लवण में जब ऐसी कुछ क्वेश्चन आया था तो मैं अच्छे से कराया था। आप अगर देखे होंगे लेक्चर नंबर आप ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट के बाद आप स्ट्रेटजी, इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है आप अगर प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। इसको कराया था मैं, ऐसी क्वेश्चन कराया था, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट था, लेकिन पैटर्न वही था। अभी कैसे होगा, चलो ऑक्साइड का जलीय विलयन होगा इनमें से, तो देखो अब जलीय विलयन बोल दिया मतलब किससे रिएक्शन कराना है बच्चों, हमें H2O से कराना है सर। अब H2O से कराना है, H2O से मतलब जल से ना, जलीय विलयन बोला मतलब जल से। अब किसका है, बारी बारी से देखना है। अब कौन जो है अम्लीय बनाता है, ठीक है। अब मुझे लगता है सर जब भी मैं Na2O देखता हूं मेरा मन बोलता है कि सर ये जो है अम्ल नहीं बना सकता। इसको देखकर पता चल रहा है इसकी कमजोरी मुझे पता चल गई सर कि ये जो है हमेशा बना देता है क्या भाई, ये बना देता है, क्या बना देता है भाई, सोडियम हाइड्रोक्साइड बना देता है। देखो दो मात्रा में बनेगा, बात खत्म हुई होगी। क्यों, सोडियम हाइड्रोक्साइड है सर, ये तो क्या है, अम्ल है। अरे ये तो क्षार है भाई, कैसे कर रहे हो, ये तो क्षार है। मतलब ऑप्शन पहला सही है नहीं, पूछा क्या है, अम्लीय होता है पूछा है, अम्लीय कौन है, ये है क्या, नहीं है। अब MgO है, MgO फिर बताने की जरूरत नहीं है, MgO यहां पर रखूंगा, फिर रिएक्ट कराऊं किससे जी, जल से जी, H2O से, क्या बनाएगा बच्चों, दो मात्रा लेना पड़ता है इसको, फिर ये क्या बना देता है जी, अरे OH का ट्वाइस मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। हाइड्रोक्साइड बोलते ही पता चल रहा है क्षार बना रहा है। अब ये क्षार बना रहा है सर, तो ये भी ऑप्शन खत्म। मैं इसको मार देता हूं गोली, क्यों, क्योंकि ये भी नहीं आएगा आंसर, क्योंकि ये अम्लीय नहीं बना रहा है। अब H2O है, इसका भी रिएक्ट करा के भी ये भी नहीं बनता प्रोडक्ट, ये H2O से H2O से रिएक्ट करके कभी भी अम्लीय नहीं बनाता। अब बच रहा है वही आंसर होगा सर CO2। अब ये CO2 जो है इससे मिलकर ये आंसर तो हो गया सर, लेकिन रीजन क्या है, रीजन पूछो, पूछो ना भाई हमसे, हम बताएंगे। तो आप पूछ ही लिए, मैं सामान के चलता हूं। तो भाई H2O का रिएक्शन करा रहा हूं मैं CO2 से, ठीक है सर। ये बनाता क्या है भाई, कार्बोनिक अम्ल का नाम सुने हो, अम्ल क्षार और लवण में मैं पढ़ाया हूं कार्बोनिक एसिड। सर ये तो वही दिख रहा है मेरे को, H2CO3 बना दिया, जिसे क्या बोलते हैं भाई, क्या बोलते हैं, कार्बोनिक एसिड। मतलब आंसर क्या हुआ भाई आपका, कार्बन डाइऑक्साइड जो है जलीय विलयन में क्या बनाती है, सॉरी जलीय में जल से रिएक्ट करके अम्लीय विलयन बनाती। बात खत्म, बात समझ में आई, अच्छे ढंग से समझ में आया, रीजन भी समझ में आया। आगे बढ़े। अब देखो उत्कृष्ट गैसें अन्य तत्वों से क्रिया नहीं करती, क्यों? अब वो बचा बेचारा अठारह नंबर का जो तत्व है, है ना, वो जो लास्ट में जाता है, अब, अब क्या क्या तत्व आपको मैं वर्गीकरण बताया हूं, उसमें पता है अठारहवें समूह का जो तत्व है उसको अक्रिय गैस बोलते हैं, उत्कृष्ट गैस बोलते हैं, नोबेल गैस बोलते हैं, और क्या क्या नहीं बोलते हैं उसके, शून्य समूह तत्व भी बोलते हैं। अब उसकी क्वालिटी पर क्वेश्चन उठ रहा है, उसकी क्वालिटी पर देखो क्वेश्चन उठ रहा है कि क्या वो अन्य तत्वों से क्रिया नहीं करती, क्यों नहीं करती? क्योंकि वे एक परमाणु गैसें हैं, परमाणु का आकार छोटा होता है, बाह्य कक्ष पूर्ण रूप से भरा होता है, अधिक मात्रा में पाई जाती है। वो अधिक मात्रा में पाई जाती है सर, पांच छह ही गिन चुन के मिलता है, वो तो पहला आंसर इधर उधर ऑप्शन खत्म होता हुआ। परमाणु का आकार छोटा होता है, चलो ये थोड़ा बहुत लग रहा है कि परमाणु का आकार छोटा होता होगा सर, ठीक है, ये भी हो सकता है आंसर। वे एक परमाणु गैसें हैं, वो एक परमाणु वाले जो क्या है गैस बोल रहा है, चलो तीनों ऑप्शन में कोई एक होगा, लेकिन एक ऐसा आंसर दिख रहा है जो मेरे को देखते ही पता चल रहा है सर ये सही हो सकता है। क्यों? बाह्य कक्ष पूर्ण रूप से भरा रहता है, क्या ये आंसर सही है? उसको क्यों उत्कृष्ट गैस बोलते हैं, क्यों निष्क्रिय गैस बोलते हैं? पहला माइंड में आप क्वेश्चन लाइए पहले, क्यों उसको नोबेल गैस बोलते हैं और क्यों उसको बोलते हैं बेकार है करके। पूरा जिंदगी जो है, पूरा तत्वों का जिंदगी किसमें चलती है? स्थायित्व प्राप्ति के लिए। हम भी आज पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, क्यों? बड़े जॉब जाएंगे, बड़े से कंपनी खोलेंगे, बड़े से स्टार्टअप चलाएंगे और खुशहाली जिंदगी जिएंगे। स्थायित्व तो चाहिए हमने भी, ये सबका है, आपका भी हमारा भी, सबका है। जो दुनिया में जितने भी लोग हैं स्थायित्व के पीछे भाग रहे हैं। तो ये तत्व लोग भी क्या करते हैं भाई, ये भी स्थायित्व के पीछे भागते हैं। अब स्थायित्व कब मिलता है सर? अष्टक पूर्ण करता है। अभी अष्टक पूर्ण करता है तभी स्थायित्व होता है, तभी तो दुनिया में जितना भी रिएक्शन हो रहा है वो स्थायित्व के पीछे भाग रहा है सर। तभी जो है आयरन में, लोहा में जंग लग रहा है सर, क्यों? क्योंकि वो भी स्थायित्व के पीछे भाग रहा है, उसके पीछे भी कुछ रीजन रहता है जो अष्टक पूर्ण करता है। तो बात आ जाती है अष्टक पूर्ण करने में। उसके अंतिम कोष में बाह्य, जो बाह्यतम कोष में जो इलेक्ट्रॉन है वो आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, इसे ही अष्टक का नियम कहते हैं। वही नियम जो है किसके साथ होता है बेचारे? उत्कृष्ट गैसों के साथ। वो पहले से भरा भुरा है तो रिएक्शन में भाग लेगा क्या? उत्कृष्ट गैसों रिएक्शन में भाग ही नहीं लेता। अब वो भाग नहीं ले रहे सर, तो मैं क्या बोलूंगा, बाह्य कक्ष पूर्ण रूप से भरा रहता है, दैट्स इट. तो रीजन क्या हो जाएगा भाई? देखो बाह्य कक्ष में पूर्ण पूर्ण रूप से भरा रहता है, यही इसका रीजन होगा। बात समझ में आई? अच्छा समझ में आया कि और बताना है बच्चों? समझ में आया? आगे बढ़े, इजी इजी आता है भाई क्वेश्चन। कब पूछा गया था? दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था सर। सरल क्वेश्चन है, रिपीट हो सकती है, रिपीट होने की चांस है, इसको और दूसरे तरीके से पूछ, पूछ सकते हैं। निष्क्रिय गैसों में गुण, ये गुण नहीं होती, ऐसे पूछ दिया। अब पूछ दिया क्या? ठोस, देखो ठोस ए, अपना जो चैप्टर है उसमें मेनली हम पढ़ेंगे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बारे में। उससे रिलेटेड करके पूछ दिया उसका गुण जो है किसका, ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन का गुण को रख दिया इसमें और बोला कि इनमें से उत्कृष्ट गैस का गुण नहीं है, तो आंसर क्या होगा? जो उत्कृष्ट गैस का गुण है उसको छोड़ देना, जो नहीं है उसको टिक करना है। बात समझ में आई? ऐसा टाइप क्वेश्चन आ सकता है और देखते हैं फिर और समझ में आएगा क्वेश्चन।
निम्नलिखित में कौन सा तत्व अपरूपता नहीं दिखाता है? अब देखो मजेदार क्वेश्चन, अपरूपता मतलब अलग अलग रूप, अलग अलग फॉर्म में रहता है, तो कौन सा ऐसा तत्व है जो अपरूपता नहीं दिखाती? बताओ। सोडियम क्या अपरूपता दिखाती है? नहीं पता सर। ऑक्सीजन दिखाती है? नहीं पता सर। सल्फर दिखाती है? नहीं पता सर। फास्फोरस दिखाती है? नहीं पता है सर। ऐसे ही बोल रहे होंगे ना आप। <laughs> अब मैं बता देता हूं भाई, ये जो है शुरू के जो देखो ये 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 तीनों जो बेचारे ऐसे हैं, और इसके साथ में वो भैया कार्बन भी है, है ना, जो आपके चैप्टर के अंतर्गत है कार्बन भैया जो है, ये लोग क्या करते हैं, अपरूपता दिखाते हैं, इनका अलग अलग रूप पाया जाता है, मतलब हम सकल जुड़वा ऐसे समझ सकते हो। और जो बच गया सोडियम, यही इसका आंसर होगा। इसका आंसर इसमें टिक कर देता हूं मैं, क्यों अब बताता हूं आपको क्या क्या रूप में होता है। चलो देखो भाई, ओजोन ऑक्सीजन का एक अपरूप है, मतलब क्या ऑक्सीजन का एक अपरूप कौन है भाई? ओजोन, जिसको क्या व्यक्त करते हैं? ओ थ्री से व्यक्त किया जाता है। बात समझ में आई बच्चों? तो मतलब ओजोन भैया का, सॉरी ऑक्सीजन भैया का मिल गया जोड़ीदार, हम सकल मिल गया क्या बताओ? ओजोन। इसका आंसर खत्म होता हुआ, मतलब ऑक्सीजन जो है इसका आंसर नहीं है। किसका नहीं पता अपरूपता, मतलब यही आंसर है सर, लेकिन इसका क्यों नहीं है? क्योंकि इसका अपरूप वाला आदमी है ही, हम सकल है ही, ठीक है। फिर देखो कार्बन, देखो कार्बन क्वेश्चन में नहीं है लेकिन फिर भी जान लो, पूछ दिया, कार्बन का अपरूप हीरा होता है, सॉरी कार्बन का अपरूप होता है, नीचे ऑप्शन दिया हीरा, तो आंसर क्या होगा भाई? हीरा, डायमंड। फिर देखो ग्रेफाइट, कोयला, कोक, ये चारकोल, ये किसके प्रकार है? ये भी कार्बन के प्रकार है, कार्बन के अपरूप है। बात समझ में आई। फिर सल्फर के भी क्रिस्टली क्या होते हैं? क्रिस्टली अपरूप होते हैं, जैसे rhombic sulphur, monoclinic sulphur, sorry monoclinic sulphur इत्यादि। चार पांच प्रकार होते हैं, लेकिन दो तीन ही मेंशन किया हूं मैं यहाँ पर, ठीक है। ये भी क्या है? सल्फर के प्रकार है। श्वेत या फिर पीला फास्फोरस, लाल फास्फोरस भी होता है, वो किसका है भाई? फास्फोरस भैया का। मतलब इसके भी हम सकल, इसके भी हम सकल, मतलब ये आंसर नहीं है सर, सोडियम ही आंसर है, जिसका कोई हम सकल नहीं होता, सोडियम अकेले ही अकेला डाउन होता है और बाकी ये जो है जुड़वा लोग के साथ घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। बात समझ में आई। आगे बढ़े, ये कब पूछा गया था? ये पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन है ना, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में से है ये। <clears throat> अब देखो रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए बोल रहा है, खाली स्थान तत्वों का आवर्त सारणी में स्थान अनिश्चित है। बताओ, खाली स्थान तत्वों का आवर्त सारणी में स्थान अनिश्चित है, बताओ। क्वेश्चन देखो मजेदार है, मैं ये सोच रहा था कि ये क्वेश्चन जो है तत्वों के वर्गीकरण से है क्या, तत्वों का वर्गीकरण से। खाली स्थान तत्वों का आवर्त सारणी में स्थान अनिश्चित है, बताओ भाई किसका? हाइड्रोजन है आंसर। हाइड्रोजन तत्व का स्थान जो है निश्चित है, अनिश्चित है। बात खत्म, यहाँ तक समझ में आया। अब नेक्स्ट देखते हैं, सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता वाले तत्व है, बताओ भाई, ऑप्शन दिया है क्लोरीन या फ्लोरीन? क्लोरीन या फ्लोरीन? सर फ्लोरीन ही है इसका आंसर। देखो भाई 2018 में पूछा गया था, क्या आएगा? फ्लोरीन। कार्बन ऑक्सीजन की अपेक्षा क्या है भाई, कम है कि ज्यादा विद्युत ऋणात्मकता होती है? कम होती है कि ज्यादा, अधिक कि कम? कार्बन ऑक्सीजन, देखो ऐसा मैं बोल सकता हूं, जब मैं आवर्त में चलता हूं ना तो इधर जाने पर, किधर, बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मकता बढ़ती है। कार्बन पहले आता है फिर ऑक्सीजन आता है, तो ऑक्सीजन का क्या होगा, ज्यादा होगा, तो कार्बन जो है ऑक्सीजन की अपेक्षा कम विद्युत ऋणात्मकता है। ठीक है। आवर्त सारणी में अधातु खाली स्थान और पाई जाती है, बताओ तो चलो, तो अधातु कहाँ पाया जाता है आवर्त सारणी में, दाई या बाई? अधातु देखो इधर मैं बात करूं एस, एस ब्लॉक, इधर बात करूं पी ब्लॉक, जिसके क्या बोलते हैं अधातु बोलता हूं, बीच में रहता है क्या संक्रमण तत्व, अब बीच में संक्रमण तत्व मतलब क्या अधातु होता है, तो अधातु किधर पाई जाती है भाई, दाई ओर। ठीक है। नाइट्रोजन किसके साथ मिलकर अमोनिया बनाता है, ये भी प्रश्न पूछा गया है, किसके साथ? नाइट्रोजन अमोनिया, अमोनिया फार्मूला क्या होता है एन एच थ्री, और एन तो दिखाई दे रहा है नाइट्रोजन पहले से, किसके साथ मिला दिखाई दे रहा है बताओ? हाइड्रोजन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, हाइड्रोजन के साथ मिलकर, मतलब क्या रिएक्शन क्या होती है, two sorry N two plus बोलो थ्री एच टू बोल सकता हूं, ये हो जाएगा टू एन एच थ्री, जिसे क्या बोलते हैं भाई, अमोनिया। बात खत्म, यहाँ तो समझ में आया। अब देखो सल्फर को वायु में जलाने पर प्राप्त गैस की प्रकृति होगी, सल्फर को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होती है, सल्फर डाइऑक्साइड प्राप्त होती है, जिसकी प्रकृति क्या होती है, अम्लीय होती है, SO2। क्लियर, अम्लीय होती है, अम्लीय होती है। तो बात समझ में आया, इस प्रकार से क्वेश्चन आता है भाई। ये पूरा क्वेश्चन हमने डील कर रखा बच्चों। और देखो उचित संबंध, देखो उचित संबंध भी पूछा जाता है, 2019 से पूछा गया था, ज्यादा नहीं पूछा गया था इस चैप्टर से, लेकिन पूछ दिया। देखो कैसे टाइप क्वेश्चन पूछा जाता है। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन क्या है भाई, ग्रेफाइट क्या है, प्राणवायु गैस है, बताओ प्राणवायु गैस क्या है सर, ऑक्सीजन, सांस ले रहे हैं ऑक्सीजन ही होगा। ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप है, मैं डिस्कस किया हूं, देखो भाई कार्बन के अपरूप, कार्बन के अपरूप क्या है, ग्रेफाइट कोयला। ठीक है, क्वेश्चन भर रहे हैं इससे, याद रखना। अब और देखो, हाँ नाइट्रोजन अकार्बनिक पदार्थ है, नाइट्रोजन अकार्बनिक इनऑर्गेनिक क्या है भाई, पदार्थ है। ठीक, कब पूछा गया था, 2019 में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, रिपीट भी हो सकती है, इससे क्वेश्चन और पूछा जा सकता है इससे रिलेटेड। ठीक है, अब हम इस चैप्टर में क्या डिसाइड कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं, हम ये डिसाइड कर रहे हैं सर कि कितना क्वेश्चन बन सकता है धातुओं से, उस पर बात कर रहे हैं। और साथ ही साथ ज़्यादातर हम फोकस करेंगे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का, जो कि आपके चैप्टर में अच्छे रूप से दिया गया है और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं दिया है, उसके उपयोग दिया गया है, वो बनाते कैसे है, वो होता कैसे है, रिएक्शन कैसे होता है, नामांकित चित्र, इस पर भी ज़्यादा क्वेश्चन आता है छः नंबर का। किसके अल्टरनेट में, धातु से अगर पूछ रहा है तो उसके साथ में इसको भी ऐड कर देते हैं और साथ में क्या करते हैं, एक नंबर के क्वेश्चन दे देते हैं। ठीक है, समझ में आया? तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड करते हैं बच्चों, मिलते हैं अब छह नंबर के जो प्रश्न है उस पर। मैं बता दूं हमारा एग्जाम सीरीज चल रहा है 2023, जिसके लिए हमारे सभी फैकल्टी आपके लिए जुड़े हुए हैं और आप हमसे जो जुड़े हैं और साथ में अपने दोस्तों लोग को भी बिल्कुल जोड़िए। क्यों? क्योंकि आप तो लुत्फ उठा रहे हैं, आपके दोस्त लोग वंचित क्यों रहे, उसको भी शेयर कीजिए, उसको भी बताइए और आनंद उठाइए। और एक महीने में अपना सिलेबस कंप्लीट करके, अपना Preparation करके, पीवाईक्यूज पूरा क्वेश्चन करके, है ना, पूरी प्रीवियस ईयर का जितना क्वेश्चन है उसको पूरा कहा जा सकता है पी लो, है ना, इतना प्रैक्टिस कर लो कि आपको आएगा ही आएगा, बन ही जाएगा, है ना। तो मैं वही बोल रहा था कि अच्छे से लगे रहिए, अच्छे से मेहनत करते रहिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में, धन्यवाद।